नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल Digi Gyan Classes में। हर रोज़ की तरह दोपहर के ठीक बारह बजे ये है आपकी जनरल साइंस की क्लास, जिसमें हम लोग करने वाले हैं अति महत्वपूर्ण सवाल जो हर एक एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसीलिए इस वीडियो को मेरे साथ अंत तक ज़रूर देखिएगा। और आज की सोलह जुलाई की करंट अफेयर की क्लास सुबह ठीक साढ़े आठ बजे अगर आपने नहीं ली है तो ज़रूर देखें हमारे चैनल पर आकर हमारे करंट अफेयर के सेशन को। आज का पहला सवाल है, स्प्रिंग संतुलन किस सिद्धांत पर काम करता है? ऑप्शन है हुक का नियम, पास्कल का नियम, आर्किमिडीज का सिद्धांत या फिर बॉयल का नियम। अब की सोचने के लिए समय हो चुका है शुरू। और हाँ, अगर आपको इसकी पीडीएफ भी चाहिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज़रूर जुड़िएगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि हुक का नियम। चलते हैं दूसरे सवाल की ओर। दूसरा सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से किस समूह में सबसे अधिक इलेक्ट्रॉन संबंध है? Which of the following group has highest electron affinity? Option है zero group, oxygen family, actinides या फिर हैलोजन ग्रुप। सोचने के लिए आपका समय शुरू हो चुका है। आपको इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। इसका सही उत्तर जो है वो है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि halogen group has the highest electron affinity. तीसरा सवाल है, रडार सिस्टम में किन तरंगों का उपयोग किया जाता है? ऑप्शंस है इंफ्रारेड, माइक्रोवेव्स, गामा रेज या फिर रेडियो वेव्स। और हाँ, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है हमारा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाइएगा। इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि रेडियो वेव्स रडार सिस्टम में यूज़ किया जाता है। चौथा सवाल है, कौन सा सेल ऑर्गेनल राइबोसोम संश्लेषण का स्थल है? सारे सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इसका सही ऑप्शंस इसके जो है वो है माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियोलस, लाइसोसोम या फिर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और option number second is the right answer यानी कि न्यूक्लियोलस। पांचवा सवाल जो है आज का वो है, वाष्पीकरण और संघनन की संयुक्त प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शंस जो है वो है सब्लिमेशन, इवापोरेशन, आसवन या क्रिस्टलीकरण। तो चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने अब तक नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर थर्ड यानी आसवन या फिर डिस्टिलेशन। छठा सवाल जो है वो है, निम्नलिखित में से कौन एसआई प्रणाली की एक मूल इकाई नहीं है? ऑप्शंस जो है वो है मोल, कैंडेला, एम्पियर या फिर न्यूटन। तो इसमें आपको बताना है basic unit of SI system इसमें से कौन सा नहीं है, और ये इसका जो सही उत्तर है उस वो है ऑप्शन नंबर फोर यानी न्यूटन। ये सारे सवाल कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं। सातवां सवाल है, chemical name of slaked lime. Options है sodium hypochlorite, magnesium hydroxide, calcium hydroxide या कैल्शियम ऑक्साइड। और सही उत्तर है इसका ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और आज का जो आठवां सवाल है वो है, सहायक कलियां पौधे के निम्नलिखित में से किस भाग में विकसित होती है? ऑप्शंस है पत्ती, शाखा, जड़ या फिर पुष्प। तो auxiliary buds developed into which of the following part of the plant. Options मैंने बताया, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर वन यानी कि पत्ती। नवा सवाल जो है आज का वो है, गैल्वनीकरण की प्रक्रिया में लोहे पर क्या जमा किया जाता है? ऑप्शंस जो है वो है तांबा, जस्ता, दोनों फर्स्ट और सेकंड या फिर एल्यूमिनियम। और हाँ, जब बहुत ही जल्द बीस जुलाई से आपके लिए NTPC Group D और SSC की मिक्स्ड क्वेश्चन की क्लास शुरू होने वाली है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि जिंक।
दसवां सवाल है, रेडॉन की परमाणु संख्या क्या है? What is the atomic number of radon? Option है 88, 92, 66 या 86। आपको बता दिया जाएगा हमारी क्लास जब से शुरू होगी। और इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर 4 यानी कि 86। और हाँ, डेली शाम में 5 बजे डेली जीके प्रैक्टिस सेट को देखना बिल्कुल ना भूलें। ये हमारे चैनल पे लाइव करवाई जाती है, शाम में 5 बजे आना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। Thank you.